कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से एक नए वीडियो में। मैं शिवम, आप देखना शुरू कर चुके हैं windows classes. दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान के टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, जो विगत वर्षों में बार बार पूछे जा रहे हैं, आगे भी पूछे जाने की संभावना है। तो वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा। एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए रहेगा जिसका आंसर आप लोग को डिटेल से कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी छत्तीसगढ़ के प्रसिद्ध संगीतकार एवं उनका क्षेत्र सुमेलित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। ऑप्शन देखिए, ए मंजुला दास गुप्ता तबला, बी अरुण कुमार सेन बांसुरी, सी बुद्धादित्य मुखर्जी सितार या फिर डी पंडित कार्तिक राम सुगम संगीत। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं दोस्तों, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? सही आंसर सोचने के लिए आपको मिलेगा पाँच सेकेंड का समय। समय शुरू होता है अब। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी बुद्धादित्य मुखर्जी सितार। ये ऑप्शन सही है दोस्तों, बुद्धादित्य मुखर्जी सितार वादक थे। बाकी जो ऑप्शन दिए हुए हैं ये गलत है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, राज्यपाल राज्य के विधानसभा को संबोधित करेंगे, संबंधित प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में है? ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों, पंचायती राज से संबंधित क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए, ए एक सौ बहत्तर, बी एक सौ छिहत्तर, सी एक सौ बयासी या फिर डी एक सौ तिरासी। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी एक सौ छिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता के पश्चात इस राज्य के देसी रियासतों को कब भारतीय संघ में सम्मिलित किया गया? कब किया गया दोस्तों? ऑप्शन देखिए, ए एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, बी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, सी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर डी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। कब किया गया है दोस्तों? किसी भी क्वेश्चन का आंसर पहले से जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में अधिसूचित सौर ए सी जे विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ है? कहाँ पे है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Balod, B Kawardha, C Raigarh या फिर डी राजनांदगांव। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा D Rajnandgaon. Next question, Chhattisgarh की पहाड़ी कोरवा जनजाति में ढोकू विवाह का स्वरूप निम्न में से क्या है? ऑप्शन देखिए, ए बहुपति विवाह, बी बहुपत्नी विवाह, सी गोत्र के बाहर विवाह या फिर डी महिलाओं द्वारा पुरुष के घर घुसकर विवाह। ऑप्शन दिए हुए दोस्तों, इनमें से कौन सा ऑप्शन आपको सही लगता है?
जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, महिला द्वारा पुरुष के घर घुसकर विवाह। इसे एक और नाम से जाना जाता है दोस्तों, आपको याद रखना है हट विवाह। ठीक है, अगर इसी प्रकार का और वीडियो देखना चाहते हैं छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान का, तो टोटल बावन वीडियो अपलोड हो चुकी है दोस्तों। प्लेलिस्ट पर विजिट करें, छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान एमसीक्यू। प्लेलिस्ट का लिंक ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप सभी वीडियो को एक साथ देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, बारहवीं शताब्दी का प्रसिद्ध जैन मंदिर भानदेवल कहाँ स्थित है? कहाँ पे है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Arang, B Rajim, C Ratanpur या फिर डी शिवरीनारायण। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए आरंग। एक क्वेश्चन और बनता है दोस्तों, आपको याद रखना है, मंदिरों का नगरी कौन से शहर को कहा जाता है? तो आपको याद रखना है आरंग। क्लियर है? बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। रविशंकर सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? कौन से नदी पर है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Arpa, B Hasdeo, C Mahanadi या फिर डी शिवनाथ। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी महानदी। नदी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। नदी से संबंधित हमने सेपरेट वीडियो अपलोड किए हैं, जिसमें हमने नदी से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सभी को हमने डिस्कस किए हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रायपुर में औद्योगिक विकास केंद्र स्थापित किया गया है, कहाँ पे किया गया है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Borai, B Urla, C Nainpura या फिर डी सिरगिट्टी। इनमें से कौन सी जगह है दोस्तों? जल्दी से अपना आंसर दीजिए। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी उरला। अगला क्वेश्चन, रायगढ़ रियासत के निम्नलिखित में से कौन से शासक संगीत एवं नृत्य कला के आश्रयदाता थे? कौन थे दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Naresh Singh, B Vijay Singh, C Chakradhar Singh या फिर डी मुरलीधर सिंह। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी चक्रधर सिंह। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको आंसर देने के लिए पाँच सेकंड का समय मिल रहा है, बट एग्जाम हॉल में आपको क्वेश्चन को देखते ही आंसर आना चाहिए। जो समय बचेगा दोस्तों उसे आप मैथ्स और रीजनिंग में लगा सकते हैं। यही स्ट्रेटजी होती है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए। अगला क्वेश्चन, दसवें नंबर क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ का प्रथम रेल मार्ग है, कहाँ से कहाँ तक है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Raipur Nagpur, B Raipur Bilaspur, C Raigarh Bilaspur या फिर डी राजनांदगांव नागपुर। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा?
जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, राजनांदगांव नागपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भिलाई इस्पात संयंत्र को किस खदान से लौह खनिज अयस्क प्राप्त होता है? कहाँ से होता है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Balaghat, B Bailadila, C Jhilmili या फिर डी दल्ली राजहरा। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी दल्ली राजहरा। देखिए दोस्तों, आपको याद रखना है, एक क्वेश्चन बन सकता है, अभी लौह अयस्क कहाँ से प्राप्त हो रही है? दल्ली राजहरा से। भविष्य में कहाँ से होगी दोस्तों? रावाघाट से। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष में रायपुर को इस राज्य की राजधानी बनाया गया? कौन से वर्ष है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, ए 1818 ईस्वी, बी 1825 ईस्वी, सी अठारह ईस्वी या फिर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए 1818 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 15 अगस्त 1947 को पुलिस लाइन रायपुर में राष्ट्रीय ध्वज किसने फहराया था? किसके द्वारा फहराया गया था दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Harsul Mishra, B R K Patil, C doctor Khubchand Baghel या फिर डी पंडित रविशंकर शुक्ल। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा B R K Patil. Next question, Chhattisgarh के किस जिले में हीरे के भंडार पाए गए हैं? कौन से जिले है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Raigarh, B Gariaband, C Jagdalpur या फिर डी राजनांदगांव। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी गरियाबंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुदरवाही में किस खनिज का संचित भंडार है? कौन सा खनिज है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A bauxite, B dolomite, C लौह अयस्क या फिर डी चूने का पत्थर। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए बक्साइट। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ राज्य गठन के विधेयक पर भारत के राष्ट्रपति ने किस तिथि को हस्ताक्षर किए? कौन सी तिथि है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, ए 9 अगस्त 2000, बी 31 जुलाई 2000, सी 25 अगस्त 2000 या फिर डी 28 अगस्त 2000।
जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, 25 अगस्त 2000। यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान देना है दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा सी 25 अगस्त 2000, बट आयोग के द्वारा डी भी लिया गया है 28 अगस्त 2000। ठीक है, अगर आप व्यापम या फिर नॉर्मल एग्जाम दिला रहे हैं तो सी ऑप्शन टिक कर सकते हैं, बट अगर आप पीएससी दिला रहे हैं तो डी ऑप्शन में भी जा सकते हैं, मगर मेरा प्रेफरेंस रहेगा आप सी के साथ जाएं, क्योंकि आप दावा पत्ती भी लगाएंगे तो आपको सी ऑप्शन मिलेगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में वृद्ध औद्योगिक क्षेत्रों की स्थापना में से निम्नलिखित में से कौन सा संबंधित नहीं है? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं दोस्तों, एक तरफ जिले दिए गए हैं और एक तरफ औद्योगिक क्षेत्र दिए गए हैं, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, कापन जिला जांजगीर चांपा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैर पारंपरिक ऊर्जा के कार्यालय का नाम है, क्या नाम है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन आपको सही लगता है? जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, केड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रायगढ़ के कबड़ा पहाड़ से किस युग के औजार प्राप्त हुए हैं? कौन सा युग है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, ए लौह युग, बी मध्य युग, सी कांस्य युग या फिर डी पाषाण युग। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी पाषाण युग। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी छत्तीसगढ़ की शैक्षणिक संस्था और वर्ष सुमेलित नहीं है? कौन सी जोड़ी है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, यहाँ पे आपको एक तरफ संस्था देखने को मिलेगा और एक तरफ आपको वर्ष देखने को मिलेगा। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है दोस्तों, इनमें से कौन सा ऑप्शन आपको सही लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है या डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपका कमेंट का इंतजार रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक खुश रहे, दूसरों को भी खुश रखें। जय हिंद।